हेलो फ्रेंड्स, मेरे palmistry and astrology video channel पे आपका स्वागत है। तो आज हम एनालिसिस करेंगे सैंड का और चेक करेंगे इसमें क्या-क्या नई चीज़ें हमें सीखने के लिए मिलती हैं। तो एज यूजुअल शुरू करूंगा फिंगर्स के एनालिसिस से, उसके बाद चेक करेंगे फिंगर्स की सेटिंग को एंड माउंट्स को, और सबसे लास्ट में हम चेक करेंगे लाइंस को। इस तरह से पूरे हैंड का जो एनालिसिस हम कंप्लीट करेंगे। तो चलिए मैं शुरू करने जा रहा हूं, साथ साथ ड्रॉ करता जाऊंगा आपके लिए ताकि आपको समझने में कोई दिक्कत ना हो। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आपको बताना चाहूंगा, यह जो नंबर आपको आपकी स्क्रीन के ऊपर नजर आ रहा है यह मेरा WhatsApp नंबर है। अगर आप भी अपने हाथ की वीडियो बनवाना चाहते हैं या फ़ोन कंसल्टेशन लेना चाहते हैं तो आप हमें WhatsApp के ज़रिए, सिगनल के ज़रिए या फिर टेलीग्राम के ज़रिए मैसेज सेंड कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं इनकी जो हथेली है कुछ इस तरह से एक कंप्लीट स्क्वायर शेप बनाती हुई नजर आ रही है, जो इंडिकेट करती है एक हार्ड वर्किंग टाइप की नेचर को। और अगर इनकी फिंगर्स को चेक किया जाए तो आप यहाँ पर देख सकते हैं फिंगर्स काफी अच्छी लंबाई में नजर आ रही हैं, काफी थिक हैं और साथ ही साथ सभी फिंगर्स के ऊपर आपको बारीक इस तरह की छोटी-छोटी रेखाएं नजर आएंगी। ऐसी रेखाओं का होना काफी पॉजिटिव माना जाता है। ऐसी रेखाएं होने से नेटिव काफी मिलनसार स्वभाव का रहता है। साथ ही साथ आप देखेंगे इनकी फिंगर्स का झुकाव इस तरह से हल्का सा अंदर की तरफ यानी इस मध्यमा उंगली की तरफ होता हुआ आपको नजर आएगा। इस तरह का झुकाव अंदर की तरफ होना इंडिकेट करता है कि नेटिव के भीतर थोड़ी वैराग्य की भावना रह सकती है। ओवरऑल इनकी फिंगर्स का अच्छी थिकनेस में होना, यहां से आप देख सकते हैं फिंगर्स की थिकनेस को दर्शाता है कि बहुत अच्छी एनर्जी एंड स्टेमिना भी इनके भीतर रहेगा। अगर हम बात करें इनकी फिंगर्स की लंबाई की तो आप यहां पर देखेंगे यह इनकी तर्जनी यानी बृहस्पति की फिंगर है। अच्छी लंबाई में होना इस फिंगर का दर्शाता है कि नेटिव की लीडरशिप क्वालिटीज बहुत अच्छी रहेंगी। परिवार की तरफ से सुख ऐसे व्यक्ति को मिलता है। ऐसे नेटिव आध्यात्मिक होते हैं, दूसरों की मदद करने वाले, एक सिंपैथेटिक टाइप की पर्सनैलिटी रहती है और इस फिंगर का अच्छी लेंथ में होना नेटिव को बहुत अच्छा लीडर बनाता है। ऐसे व्यक्ति दूसरों की मदद करने वाले होते हैं। अगर हम बात करें इनकी शनि फिंगर की तो बहुत ही अच्छी लंबाई में इनकी शनि फिंगर नजर आ रही है। इस फिंगर का अच्छी लंबाई में होना दर्शाता है कि नेटिव बहुत ही मेहनती नेचर का रहने वाला है। ऐसे व्यक्ति डिसिप्लिन्ड होते हैं, एक अनुशासन प्रिय टाइप की और न्यायप्रिय टाइप की पर्सनैलिटी ऐसे व्यक्ति की रहती है और अपनी इन्हीं खूबियों की वजह से जीवन में बहुत अच्छी तरक्की ऐसे व्यक्ति कर पाते हैं। अगर हम बात करें इनकी सूर्य फिंगर की तो बहुत अच्छी लेंथ में इस फिंगर का होना आप देख सकते हैं। इनकी सूर्य फिंगर लंबाई में इनकी इस तर्जनी फिंगर से भी ज्यादा नजर आ रही है, जिस वजह से नेटिव के भीतर काफी अच्छी क्रिएटिव और आर्टिस्टिक क्वालिटीज रहती हैं। ऐसे व्यक्ति एक बहुत अच्छा सोशल सर्कल समाज में बना पाने में कामयाब रहते हैं, जिनकी यह फिंगर अधिक लंबी हो। काफी अच्छी आर्टिस्टिक क्वालिटीज होने की वजह से एक अच्छी पहचान समाज में बन पाती है। लेकिन ऐसे नेटिव थोड़े से रिस्क टेकर भी होते हैं, जिनकी यह फिंगर तर्जनी उंगली से ज्यादा लंबी हो। ऐसे नेटिव रिस्क लेने से नहीं घबराते और कई बार तो अपनी धन की इन्वेस्टमेंट्स के मामले में भी ऐसे व्यक्ति रिस्क ले बैठते हैं और अपने धन को ऐसी जगहों पर इन्वेस्ट कर सकते हैं जहां पर लॉस की संभावनाएं भी हों, जैसे शेयर मार्केट है, क्रिप्टो करेंसीज हैं, म्यूचुअल फंड्स हैं, ऐसी चीजों की तरफ भी नेटिव की रुचि रह सकती है। मरकरी की बात की जाए तो मरकरी फिंगर लंबाई में काफी अच्छी है, लेकिन थोड़ी सी लो सेट मरकरी फिंगर आप देख पाएंगे। अगर मैं यहां पर एक लाइन ड्रॉ करता हूं तो कुछ इस तरह की एक रेखा बनती हुई, जिसमें आप देख सकते हैं इनकी मरकरी फिंगर बाकी फिंगर्स के, यानी इन तीनों फिंगर्स के मुकाबले आपको काफी नीचे से शुरू होती नजर आएगी, जिसको हम लो सेट फिंगर कहते हैं। लो सेट मरकरी फिंगर का होना यहां पर दर्शाता है कि नेटिव शाई नेचर का रहेगा, थोड़ा सा शर्मीला स्वभाव रह सकता है, लेकिन ओवरऑल अगर आप देखेंगे इस फिंगर की लंबाई कम नहीं है। इस फिंगर का अच्छी लंबाई में होना नेटिव को बहुत ही अच्छे कम्युनिकेशन स्किल्स देता है, काफी अच्छा बिजनेस एक्यूमेन व्यक्ति का रहता है और ऐसे नेटिव की पूर्वानुमान की क्षमता भी काफी बेहतर रहती है। यहाँ पर आप देख पाएंगे इन दोनों फिंगर्स के बीच में हल्का गैप, इवन यहाँ पर भी आपको हल्का सा गैप बनता नजर आएगा। इस तरह के गैप्स नेटिव को काफी इंडिपेंडेंट स्वभाव का बनाते हैं। ऐसे व्यक्ति अपनी मनमर्जी के मालिक होते हैं और जो काम करने की ठान लेते हैं उसको कर कर ही दम लेते हैं। थोड़ा सा जिद्दी स्वभाव ऐसे व्यक्ति का देखा जा सकता है। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं इनके सभी माउंट्स को। तो यहाँ पर आप देखेंगे इनका गुरु पर्वत बहुत ही उभरा हुआ है। बृहस्पति माउंट जिन लोगों का यह वाला एरिया उठा हुआ होता है, ऐसे व्यक्ति बहुत ही आध्यात्मिक होते हैं। यहाँ पर आपको कुछ ऐसी आड़ी रेखाएं भी नजर आएंगी जिन्हें हम लाइंस ऑफ सिंपैथी कहते हैं। ऐसे व्यक्ति बहुत ही सिंपैथेटिक स्वभाव के होते हैं, दूसरों की मदद करने वाले और धर्म कर्म के काम करने वाले होते हैं। बहुत अच्छी नॉलेज ऐसे व्यक्ति की रहती है। इसी के साथ साथ अंगूठे के ऊपर आपको यहाँ पर एक आंख जैसी आकृति बनती नजर आएगी जिसको हम बुद्धाजाई का चिन्ह कहते हैं। यहाँ पर इस तरह का बुद्धाजाई का चिन्ह बनना नेटिव की बहुत अच्छी सिक्स सेंस को दर्शाता है। ऐसे व्यक्ति को आने वाली घटनाओं का पूर्वाभास होता है। कुछ भी अच्छा या बुरा खुद के साथ होने वाला हो, अपने किसी मित्र के साथ होने वाला हो, उनका आभास इनको पहले से ही हो सकता है। कुछ इस तरह के प्रभाव एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग सिक्स सेंस नेटिव को यह बृहस्पति माउंट का उभरा हुआ होना और यह बुद्धाजाई का चिन्ह दोनों मिलकर देते हैं। बात करते हैं इनके शनि की। शनि का एरिया आपको यहां पर अंदर की तरफ दबता हुआ नजर आएगा। शनि माउंट अगर दब रहा हो तो नेटिव को जीवन में मेहनत अधिक करनी पड़ती है। एक लंबी शनि रेखा अगर हाथ में हो तब कुछ हद तक मेहनत कम हो सकती है, लेकिन यहाँ पर हमें उस तरह की लंबी शनि रेखा तो नजर नहीं आ रही, क्योंकि इनकी शनि रेखा बीच-बीच में ब्रेक शो कर रही है। जैसे अगर किसी व्यक्ति के हाथ में यहां से एक रेखा शुरू हो और यह रेखा बिना रुके यहां तक पहुंच जाए, ऐसी रेखा अगर किसी व्यक्ति के हाथ में होती है तो ऐसे व्यक्ति बहुत भाग्यशाली होते हैं। ऐसे व्यक्ति को बहुत कम मेहनत से ही सब कुछ हासिल हो जाता है। ऐसे व्यक्ति थोड़ी सी मेहनत करते हैं तो उसके अच्छे परिणाम नेटिव को मिलते हैं। लेकिन यहाँ पर इनकी शनि रेखा आपको यहाँ तक पहुंचती नजर आएगी और एक इवन यहाँ से यह रेखा डबल होती हुई भी आपको नजर आएगी। उसके बाद यह रेखा कुछ इस तरह की ओवरलैपिंग के साथ ऊपर बढ़ रही है। इस तरह की डबल फेट लाइन का होना नेटिव को भाग्यशाली तो बनाता है, लेकिन इस तरह के ब्रेक्स होने की वजह से जीवन में कई बार उतार चढ़ाव भी ऐसे व्यक्ति के रहते हैं। काफी सारे अप्स एंड डाउन्स का सामना ऐसे व्यक्ति को अपने जीवन में करना पड़ सकता है। अगर हम इनके सूर्य पर्वत की बात करें तो आप यहां पर देखेंगे सूर्य पर्वत का जो एरिया है यहां पर फ्लैट है, जिस वजह से यश मिलने में नेटिव को कमी महसूस होगी। यह माउंट अगर फ्लैट हो या दबा हुआ हो तो नेटिव दूसरों की कितनी भी मदद कर ले, दूसरों की कितनी भी हेल्प कर ले, बदले में कोई इनाम नहीं मिलता, कोई अप्रिसिएशन नहीं मिल पाती। लेकिन अच्छी चीज क्या है, यहां पर आपको एक त्रिकोण का चिन्ह बनता हुआ नजर आएगा। इस एरिया में आप देख सकते हैं फ्लैग और त्रिकोण जैसा चिन्ह बनता हुआ। इस तरह का चिन्ह अगर हाथ में हो तो नेटिव को गवर्नमेंट की तरफ से लाभ मिलते हैं। ऐसा चिन्ह होने से ऐसे व्यक्ति को 40 वर्ष की एज के बाद बहुत अच्छा मान सम्मान और बहुत अच्छी पहचान समाज में जरूर मिलती है। उसी के साथ साथ यहां पर मिस्टिक क्रॉस इनके हाथ में बनता हुआ आपको नजर आएगा। मिस्टिक क्रॉस कौन सा होता है आपको बताना चाहूंगा। यहां पे यह एक क्रॉस का चिन्ह आप देख पाएंगे इस एरिया में। यह क्रॉस का चिन्ह इनकी माइंड लाइन, यह वाली जो लाइन है माइंड की, और यह इनकी हार्ट लाइन दोनों के बीच में बन रहा है। इस तरह का मिस्टिक क्रॉस नेटिव को बहुत जबरदस्त सिक्स सेंस देता है। ऐसा चिन्ह होने से नेटिव की रुचि ओकल्ट साइंसेस में रहती है, जैसे यह एस्ट्रोलॉजी है, palmistry है, टैरो कार्ड्स, वास्तु, ऐसी चीजों में काफी रुचि ऐसे व्यक्ति की रह सकती है और ऐसा व्यक्ति ऐसी चीजों को सीख भी सकता है। और बहुत अच्छी पूर्वानुमान और पूर्वाभास की क्षमता नेटिव के भीतर धीरे-धीरे डेवलप होती है, जिनके हाथ पर यह क्रॉस का चिन्ह मौजूद हो। अगर हम बात करें इनके मरकरी की तो यह माउंट आप देखेंगे काफी उठा हुआ है। मरकरी माउंट का उभरा हुआ होना बहुत अच्छे कम्युनिकेशन स्किल्स और बिजनेस एक्यूमेन को दर्शाता है। अगर हम बात करें इनकी मेजर लाइंस की तो आप यहां पर देखेंगे इनकी जो हार्ट लाइन है एक ट्राइडेंट जैसी शेप आपको बनाती हुई नजर आएगी। इस तरह का त्रिशूल का चिन्ह यहां पर आप देखेंगे, इस एरिया में आपको तीन रेखाएं इस रेखा के अंत में बनती नजर आएंगी। इस तरह का त्रिशूल का चिन्ह अगर हार्ट लाइन के लास्ट में अगर बनता है तो यह नेटिव को बहुत ही भाग्यशाली बनाता है। ऐसा त्रिशूल का चिन्ह होने से ऐसे व्यक्ति भगवान शिव को अति प्रिय होते हैं और अगर ऐसा नेटिव ईमानदारी से अपने जीवन में काम करता रहे तो बहुत अच्छी तरक्की ऐसे व्यक्ति को जीवन में नसीब होती है। यह चिन्ह होने से अगर ऐसा व्यक्ति गलत रास्ते पर चलकर बेईमानी से धन कमाने की कोशिश करने लगे तो जीवन में बड़ी दिक्कतों का सामना भी नेटिव को करना पड़ सकता है। आप यहां पर देखेंगे हार्ट लाइन पर कुछ इस तरह की डाउनवर्ड ब्रांचेस आपको नजर आएंगे, कुछ हल्की सी डबल होती यह रेखा आइलैंड जैसे चिन्ह बनते हुए इस तरह के साइंस हार्ट लाइन पर होना इंडिकेट करता है कि नेटिव को लेटर एज में चलकर ब्लड प्रेशर जैसी, कोलेस्ट्रॉल जैसी समस्याओं का सामना भी करना पड़ सकता है। और ऐसी डाउनवर्ड ब्रांचेस होने की वजह से नेटिव को इमोशनल सेटबैक्स का सामना भी करना पड़ सकता है। अगर हम बात करें इनकी माइंड लाइन की तो आप यहां पर देखेंगे माइंड लाइन काफी अच्छी लेंथ में है, हल्का सा नीचे की तरफ झुकाव होने से काफी ओवर थिंकिंग इनको रह सकती है। यह जो इनकी माइंड की लाइन है कुछ इस तरह से नीचे की तरफ झुकती है और यहां से एक ब्रेक लेकर नीचे की तरफ डिप लेती नजर आ रही है, जिस वजह से ओवर थिंकिंग की समस्या, थोड़ा तनाव या स्ट्रेस नेटिव को अपने जीवन में फेस करना पड़ सकता है। अदरवाइज इनकी माइंड लाइन काफी अच्छी है, जिस वजह से मेमोरी काफी अच्छी रहने वाली है। जीवन रेखा की बात की जाए तो अच्छी लंबाई में यह जीवन रेखा आप देख पाएंगे, लगभग इस एरिया तक 75 के आसपास की एज को इंडिकेट करती हुई। इस रेखा को काटने वाली रेखाएं भी आप देख पाएंगे, इस तरह की रेखाएं जिन्हें हम स्ट्रेस लाइंस कहते हैं, अगर जीवन रेखा को काटती हैं बीच में से तो यह बहुत सारे उतार चढ़ाव जीवन में देती हैं और हेल्थ रिलेटेड समस्याओं का सामना भी व्यक्ति को अपने जीवन में करना पड़ता है। ओवरऑल लंबी एज यहाँ पर इनकी जीवन रेखा इंडिकेट कर रही है। उसके साथ साथ यह जो बारीक रेखाएं आप अंदर की तरफ देख पाएंगे यह काफी अच्छी मानी जाती हैं। ऐसी रेखाओं को मंगल की रेखाएं कहा जाता है और यहाँ पर मंगल रेखाएं होना यह बताता है कि नेटिव अपने जीवन में अच्छी प्रॉपर्टी बना पाने में कामयाब होगा, लेकिन साथ ही साथ थोड़ा अग्रेसिव नेचर का भी रहेगा, थोड़ा सा गुस्से वाला स्वभाव ऐसे व्यक्ति का देखा जा सकता है। अगर हम बात करें इनकी, इनके शुक्र पर्वत की तो आप यहाँ पर देखेंगे इनका जो शुक्र पर्वत है काफी उठा हुआ है। यह एरिया अगर उभरा हुआ हो तो नेटिव को जीवन में हर तरह की सुख सुविधाएं मिलती हैं, लेकिन इस माउंट के ऊपर आपको बहुत सारी बारीक रेखाएं नजर आएंगी। इस तरह की रेखाएं जिन्हें हम वरी लाइंस कहते हैं, इनकी वजह से रिलेशनशिप्स में कुछ अप्स एंड डाउन्स रहने की संभावनाएं और यह रेखाएं होने से मैरिड लाइफ में थोड़ी इंस्टेबिलिटी ऐसे नेटिव को अपने जीवन में फेस करनी पड़ सकती है। अगर हम बात करें इनके चंद्र पर्वत की तो आप यहां पर देखेंगे चंद्र पर्वत से काफी सारी रेखाएं इस तरह से ऊपर की तरफ निकलती हुई आपको नजर आएंगी।
इस तरह की रेखाएं मून एरिया पे मौजूद हों तो लंबी दूरी की यात्राएं करने का मौका व्यक्ति को मिलता है। फॉरेन ट्रैवल्स ऐसे व्यक्ति के जीवन में एक से अधिक बार रहते हैं। उसके साथ साथ यहाँ पर आपको काफी सारी ऐसी बारीक रेखाएं साइड एरिया पे नजर आएंगी। ऐसी रेखाएं होने से एंग्जाइटी की दिक्कत नेटिव को हो सकती है, थोड़ी बेचैनी की समस्या ऐसा व्यक्ति अपने जीवन में फेस करता है। तो दोस्तों ये कुछ एनालिसिस थे इनके हैंड के बारे में, और मेरी कोशिश यही रहती है कि सभी सवालों के जवाब एक ही वीडियो के थ्रू दे पाऊं, लेकिन फिर भी कोई ना कोई चिन्ह या सवाल रह जाता है तो इनसे रिक्वेस्ट है कि अगर इनका कोई क्वेश्चन पेंडिंग है तो मुझे WhatsApp पे मैसेज करें। मेरा वीडियो वॉच करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।